उत्तर प्रदेश की मीरापुर विधानसभा सीट पर उपचुनाव होना था और यहां से आर एल डी की तरफ से जो पूर्व विधायक है नवाजिश आलम खान, उनका नाम जो है वो बड़ी जोर शोर से चल रहा था। संभावित प्रत्याशी उनको माना जा रहा था, लेकिन कल रात उन्होंने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट शेयर की है और साफ तौर पर मीरापुर विधानसभा से उपचुनाव लड़ने से उन्होंने मना कर दिया है। अपनी पोस्ट में नवाजिश आलम खान लिखते हैं कि उन्होंने शीर्ष नेतृत्व को अवगत करा दिया है कि वो मीरापुर से उपचुनाव जो है वो लड़ेंगे नहीं। नवाजिश आलम खान ने फैसला क्यों लिया इसकी अभी जानकारी नहीं मिली है, लेकिन सूत्र कहीं ना कहीं यह बताते हैं कि जिस तरह से बहुजन समाज पार्टी और आज़ाद समाज पार्टी ने मीरापुर विधानसभा सीट से दो मुस्लिम प्रत्याशियों को उतारा है, तो उसी को ध्यान में रखते हुए कहीं ना कहीं आर एल डी इस सीट पर एक बड़ा फेरबदल करने की कोशिश में है जो जुट गई है। समाजवादी पार्टी से भी यहाँ पर मुस्लिम प्रत्याशी के रूप में कादिर राणा का नाम सबसे आगे चल रहा है। हालांकि अभी तक समाजवादी पार्टी ने इस सीट को लेकर अपनी कोई घोषणा नहीं की है, लेकिन बहुजन समाज पार्टी और आज़ाद समाज पार्टी पहले यहाँ से दो मुस्लिम प्रत्याशियों को उतार चुकी है। अगर आर एल डी भी वहाँ से मुस्लिम प्रत्याशी उतारती है तो कहीं ना कहीं आर एल डी के लिए सीट जो है वो कहीं ना कहीं फंस सकती थी और इसी को ध्यान में रखते हुए शायद अंदर ही अंदर कोई बातचीत हुई है Jayant Chaudhary के साथ, तो नवाजिश आलम खान ने अपना नाम जो है वो इस सीट से वापस ले लिया है। अब बताया जा रहा है कि आठ तारीख को Jayant Chaudhary खुद मीरापुर पहुंचेंगे और मीरापुर आकर वो कार्यकर्ताओं की नब्ज टटोलेंगे और साथ ही साथ मीरापुर से प्रत्याशी कौन हो सकता है इस बात का भी पता आठ तारीख को जो कार्यकर्ताओं के साथ जो बैठक Jayant Chaudhary मीरापुर में करने वाले हैं उसमें पता चल सकता है। आपको बता दें कि मीरापुर विधानसभा सीट आर एल डी के कब्जे में हुआ करती थी और यहाँ से चंदन चौहान जो है वो विधायक हुआ करते थे, लेकिन दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में चंदन चौहान सांसद चुने गए हैं बिजनौर सीट से, तो ऐसे में ये सीट जो है वो यहाँ पर खाली हो गई थी और इस सीट पर उपचुनाव होना है। उपचुनाव की तारीखों का अभी तक ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन उससे पहले राजनीतिक गर्मा गर्मी जो है वो लगातार मीरापुर उपचुनाव को मीरापुर उपचुनाव के लिए देखने को मिल रही है। टीवी नाइन यूपी के लिए विकास कपिल।